हाय ऑल ऑफ़ यू तो चलिए आज हम बनाएँगे बहुत सुंदर Cushion कवर्स। जो मटेरियल चाहिए वो आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है, आप उसे ले लीजिएगा। अब एक स्केल की हेल्प से मैंने अपने कपड़े के ऊपर एक 40 सेंटीमीटर्स की लाइन ड्रॉ कर ली है। अब इस लाइन के ऊपर मैं अपना पैटर्न ड्रॉ करूँगी। अब मैं आपको अपना फ्लावर बना के दिखा रही हूँ। देखिए, हम जब ये फ्लावर बनाएँगे ना तो आप पेंसिल को लाइट रखिएगा। मैं आपको बाद में ये पेंसिल थोड़ा सा डार्क चला के दिखाऊँगी ताकि आपको दिखाई दे कि मैंने ये फ्लावर कैसे बनाया है। बट आप पेंसिल को लाइट रखिएगा, वरना कलर के नीचे से पेंसिल दिखाई देगी। ये देखिए, मैंने इसको डार्क कर दिया है ताकि आप लोगों को क्लियरली पता चले मैंने डिज़ाइन कैसे बनाया है। अब हम इसकी स्टेम बनाएँगे और हम इसके लीव्स बनाएँगे। मैंने इसमें लंबे वाले लीव्स रखे हैं, आप चाहें तो दूसरे लीव्स भी रख सकते हैं। एग्जैक्टली सेम यही तरीके से आप सारे फ्लावर्स बना लीजिए। ये एक फ्लावर मैं आपको और बना के दिखा रही हूँ। ये बहुत ही बेसिक और बहुत ही सिंपल फ्लावर है, आप ट्राई करेंगे बहुत इजीली ये बन जाएगा। एग्जैक्टली सेम यही तरीका फॉलो करके आप पूरा का पूरा पैटर्न अपना रेडी कर लीजिए। कुछ लीव्स छोटे, कुछ लीव्स लंबे, फ्लावर्स कुछ ऊपर, फ्लावर्स कुछ नीचे, ऐसे करके पैटर्न रेडी कर लेंगे। मेरा पैटर्न रेडी होने के बाद ऐसा दिख रहा है। चलिए अब हम इसको स्टार्ट करते हैं कलर करना। अब जो मैंने कलर यूज़ किया है वो है लेमन येलो कलर और मैं सिक्स नंबर ब्रश की हेल्प से अपने इन फ्लावर्स के अंदर इस कलर को फिल कर रही हूँ। इन फ्लावर्स को हम अच्छे से फिल कर लेंगे, पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, डायरेक्टली मैंने कलर अप्लाई किया है। अगर आपका कलर थोड़ा सा हार्ड है या थोड़ा सा सूख गया है तो आप मार्केट में मीडियम मिलता है, आप वो ले लीजिए और उससे कलर को पतला कर लीजिए, लेकिन पानी का यूज़ हम बिल्कुल नहीं करेंगे। अच्छा, अब हम इसी सेम तरीके से अपने सारे पहले पहले फ्लावर्स के अंदर लेमन येलो कलर फिल करेंगे और हम उसको थोड़ा सा ड्राई होने के लिए छोड़ेंगे। बहुत ज़्यादा भी नहीं सूखना चाहिए और एकदम गीला कलर भी नहीं होना चाहिए। सारे फ्लावर्स के अंदर लेमन येलो कलर करने के बाद मैंने ये येलो ऑकर कलर लिया है और इससे मैं सिंपल डॉट्स लगा रही हूँ। अब इसको मैं ब्रश को क्लीन कर रही हूँ और क्लीन करने के बाद मैं इसमें शेडिंग दे दूँगी फ्लावर के अंदर। देखिए, अगर आपका ये येलो कलर एकदम गीला होगा ना तो येलो येलो ऑकर कलर उसके अंदर मिक्स हो जाएगा, तो शेडिंग नहीं आएगी। और अगर एकदम सूखा होगा तो आपके ब्रश से वैसे भी शेडिंग नहीं आएगी। तो आपने ये ध्यान रखना है कि कलर एकदम ड्राई नहीं होना चाहिए और एकदम गीला भी नहीं होना चाहिए। अगर आपके पास येलो ऑकर कलर नहीं है तो आप ब्राउन कलर का यूज़ भी कर सकते हैं, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखेंगे कि ब्राउन कलर की क्वांटिटी हम बहुत कम लगाएँगे क्योंकि वो बहुत डार्क होता है और येलो ऑकर कलर इतना डार्क नहीं होता है। अगर ब्राउन यूज़ कर रहे हैं तो उसकी क्वांटिटी आप बहुत कम लगाएँगे, डॉट्स बहुत छोटी रखेंगे। ऐसे ही हम अपने सारे फ्लावर्स को कलर कर लेंगे। अगर बाई चांस आपका येलो ऑकर या ब्राउन कलर ज़्यादा लग जाता है तो आप लेमन येलो कलर की हेल्प से उसको वापस से ठीक कर सकते हैं। देखिए, मैंने आपको करके दिखाया है, मैंने लेमन येलो ऑकर डार्क हो गया था, मैंने लेमन येलो कलर की हेल्प से उसको लाइट कर दिया है।
सारे फ्लावर्स को रेडी करने के बाद अब मैं ब्राउन कलर यूज़ करूँगी। ब्राउन कलर से मैं सिंपल इसके अंदर डॉट्स डालूँगी। आप चाहे तो फिल भी कर सकते हैं, मैंने डॉट्स डाली हैं। ये हम सैप ग्रीन कलर यूज़ करके अपनी स्टेम्स बनाएँगे और अपने लीव्स को बनाएँगे। मैंने ये स्टेम्स बनाने के लिए जो ब्रश यूज़ किया है वो ज़ीरो नंबर का ब्रश है। अगर आपके पास ट्रिपल ज़ीरो नंबर का ब्रश है तो बेटर है आप वो यूज़ करें, मेरा ख़राब हो गया था। अगर आपके पास ट्रिपल ज़ीरो ब्रश नहीं है तो आप ज़ीरो नंबर का ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं। अभी सिक्स नंबर के ब्रश की हेल्प से मैंने ये लीव्स के अंदर ग्रीन कलर डाल दिया है। ये मैंने सैप ग्रीन कलर फिल किया है। इसको भी मैंने सिंपली फिल कर दिया है और कोई मेजर टेक्निक यूज़ नहीं किया है इसको फिल करने के लिए। सारे लीव्स फिल करने के बाद हम लेमन येलो कलर यूज़ करेंगे और लेमन येलो कलर को हम इन लीव्स के अंदर डाल देंगे। हल्का सा लगा देंगे और उसके बाद हम इनको ब्रश की हेल्प से ब्लश कर देंगे, मिक्स कर देंगे। मतलब एक दूसरे के अंदर हल्का हल्का सा मिक्स कर देंगे। बहुत ज़्यादा मिक्स भी नहीं करना है कि वो कलर ही चेंज हो जाएगा, नहीं तो। मिक्स होने के बाद हमारे लीव्स कुछ ऐसे दिखाई देंगे। अब हम ब्लैक कलर की हेल्प से और ज़ीरो या ट्रिपल ज़ीरो नंबर ब्रश की हेल्प से हमने इसको बॉर्डर देना है। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये जो मैं बॉर्डर दे रही हूँ ना, इसको आपने कंप्लीट ऐसे बॉर्डर की तरह ड्रॉ नहीं करना है, बिल्कुल रफ हल्का हल्का सा बॉर्डर देना है। आप अपने सारे फ्लावर्स को एग्जैक्टली सेम तरीके से बॉर्डर दे दीजिए और ये कुछ ऐसे दिखाई देंगे। और ये देखिए मेरे स्टिच करने के बाद पैटर्न ऐसा दिखाई दे रहा है। ये मेरे रेडी Cushion कवर्स हैं। आई होप आपको मेरा आइडिया अच्छा लगा है। अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.